Hello friends, LGR study के ऑनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस सीरीज में हम लोग ITI, polytechnic and paramedical प्रवेश परीक्षा के बेहतर तैयारी के लिए math का क्रैश कोर्स कर रहे हैं। दोस्तों आपको बता दें कि आज ये math के क्रैश कोर्स का तेरह नंबर क्लास है। math के क्रैश कोर्स का दोस्तों आपका बारह क्लास ऑलरेडी हो चुका है। तो जो लोग अभी तक इस बारह क्लास को नहीं देखे हैं तो चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर के जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि यह बारह क्लास आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। आज के क्लास में दोस्तों हम एक नया Topic स्टार्ट करने वाले हैं, जिस Topic का नाम है, यहाँ पर आप देख सकते हैं करनी घातांक। ठीक है, आज आपको वीडियो क्वालिटी हल्का अच्छा नहीं दिख रहा होगा, क्योंकि आपको बता दें कि मेरा लैपटॉप जो है जिससे आपका क्लास लेते थे ख़राब हो गया। ठीक है, जिसके कारण मुझे मोबाइल से क्लास लेना पड़ रहा है, तो हल्का वीडियो क्वालिटी में प्रॉब्लम होगा, बट वीडियो की क्वालिटी पर ध्यान नहीं दीजिए, कंसेप्ट पर ध्यान लगाइए। ठीक है, कंसेप्ट को समझने की कोशिश कीजिए। इतना अच्छा तो ज़रूर है कि आपको कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। अब मुझे तो प्रॉब्लम लग रहा है इस बातों का कि भाई लैपटॉप ठीक कैसे होगा इस, इस स्थिति में। ठीक है, तो कोशिश कर रहे हैं, आप लोग भी भगवान से अल्लाह से दुआ कीजिए कि लैपटॉप जल्द से जल्द ठीक हो जाए, तो आप लोगों का क्लास क्या है आ, अच्छा चल पाएगा, क्योंकि मोबाइल से क्लास लेना संभव जो है ना के बराबर है। फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपका क्लास चले, क्योंकि क्लास बंद होना बहुत गलत होता है। ठीक है, तो चलिए देखा जाएगा, उसका कोशिश चल रहा है। बात करते हैं सबसे पहले एक नया Topic जब कभी हम पढ़ते हैं तो सबसे पहले आ, मैं आपको पता होगा कि किस तरह से मैं पढ़ाता हूँ, कभी भी डिटेल पढ़ाऊँगा तो करनी क्या होता है, घातांक क्या होता है। तो पहले तो मैं इसके बेसिक कंसेप्ट को जानूंगा, क्योंकि भाई जब तक मैं बेसिक कंसेप्ट ना पढ़ा लूँ मुझे भी पता नहीं चलेगा कि मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूँ, और आपको तो पता नहीं चलेगा ही। तो सबसे पहले चलिए चलते हैं, देखते हैं कि करनी क्या होता है, घातांक क्या होता है, पूरा डिटेल में पढ़ने वाले काफ़ी मज़ा आने वाला है। आ, मैं आ, तो आ, ध्यान से लगाइए, ध्यान लगाने की कोशिश करेंगे और सीखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि भाई आखिर करनी क्या होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप समझेंगे कि यदि किसी राशि का मूल ठीक ठीक नहीं निकाला जा सके तो उस राशि के मूल को करनी कहा जाता है। तो उस राशि के मूल को क्या कहा जाता है, करनी कहा जाता है। अब बातों को अपने स्तर से समझते हैं, अपने भाषाओं में, अपने शब्दों में समझते हैं। यहाँ बोला गया कि यदि किसी राशि का, किसी राशि का, राशि मीन्स होता है संख्या, राशि मीन्स क्या होता है, संख्या होता है। किसी भी संख्या का, संख्या मीन्स नंबर का मूल ठीक ठीक नहीं निकाला जा सके। मूल क्या होता है, मूल होता है जैसे देखिए मान लीजिए कि हमने आपको दिया पाँच, ठीक है, और पाँच का पाँच रूट पाँच दिया, ठीक है। तो रूट पाँच का तो पाँच क्या हो गया, एक राशि हो गया, पाँच क्या हुआ, एक राशि हुआ। और इसका मूल कहने का मतलब है, मूल कहने का मतलब है कि रूट पाँच का वैल्यू, रूट पाँच का वैल्यू और ठीक ठीक नहीं निकाला जा सके, ठीक ठीक नहीं निकाल निकाला जा सकने का अर्थ है कि भाई रूट पाँच का जो है वैल्यू है वो पूरा पूरा नहीं आता है, दशमलव में आता है, ठीक है, दशमलव में आता है, आप सभी जानते होंगे टू पॉइंट समथिंग होता है, मतलब इसका जो वैल्यू होगा रूट पाँच का वह एक दशमलव में होगा, ना कि कोई इंटीजर होगा, ना कि कोई जो है पूर्ण संख्या होगा, ठीक है, कोई भी पूर्ण संख्या ये नहीं होगा, रूट पाँच का जो वैल्यू होगा वही वो। तो यही बात है कि राशि रूट पाँच जो है, पाँच जो है उसका मूल यानी कि उसके रूट का जो वैल्यू है वो ठीक ठीक नहीं निकल पाता है, नहीं निकाला जा सके तो उस राशि के मूल को करनी कहते हैं। तो यहाँ पर रूट पाँच क्या कहलाएगा, रूट पाँच यहाँ पर क्या कहलाएगा, करनी कहलाएगा। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने कुछ उदाहरण भी लिया, जैसे कि आपका रूट दो है, आप सभी को पता होगा कि रूट दो का पूरा पूरा वैल्यू नहीं आता है। यहीं पे अगर हम आपको दे दें स्क्वायर रूट चार, तो स्क्वायर रूट चार का आप वैल्यू निकाल सकते हैं। स्क्वायर रूट चार का वैल्यू क्या होगा, तो स्क्वायर रूट चार का जो वैल्यू होगा वो होगा यहाँ पर आपका दो। लेकिन वहीं पर बोला जाए भाई स्क्वायर रूट दो का वैल्यू बताओ तो आप नहीं बता पाएंगे। तो ये रूट दो क्या हो गया आपका, हो गया करनी हो गया, मतलब जिसका पूरा पूरा वैल्यू आप नहीं निकाल सकते हैं वो क्या होता है, करनी होता है। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रूट तीन, इसका भी आप वैल्यू पूरा नहीं निकाल सकते हैं। क्यूबिक रूट चार का नहीं निकाल सकते हैं, स्क्वायर रूट चार का तो आप निकाल सकते हैं। स्क्वायर रूट चार का जो डायरेक्ट वैल्यू होता है वो दो होता है, लेकिन क्यूबिक रूट चार का वैल्यू नहीं निकलेगा, फोर्थ रूट पाँच का वैल्यू नहीं निकलेगा। तो ये सभी के सभी क्या होंगे, करनी होंगे। और जिसका रूट का वैल्यू आ जाएगा, जैसे रूट नौ, स्क्वायर रूट नौ, तो स्क्वायर रूट नौ का वैल्यू तीन होता है, तो यह करनी नहीं होगा। तो करनी क्या है इस स्तर पर आपने समझा, हम आगे और इसको डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर बोला गया कि इसको पूर्ण संख्या या पूर्ण भिन्न के रूप में प्रकट नहीं किया जा सकता है। सही बातें हैं, जो भी करनी होगा उसको आप क्या कर सकते हैं, जैसे देखिए रूट दो है तो इसको आप पूर्ण संख्या या फिर पूर्ण भिन्न के रूप में प्रकट नहीं कर सकते हैं। जैसे रूट सोलह है तो रूट सोलह को हम पूर्ण संख्या के रूप में प्रकट कर सकते हैं, चार होगा तो यह पूर्ण संख्या है, लेकिन रूट दो का, रूट तीन का इस तरह से पूर्ण संख्या में वैल्यू नहीं आता है। तो इसके कहने का अर्थ है कि जो भी करनी होगा, जो भी करनी होगा उसको आप पूर्ण संख्या या फिर पूर्ण भिन्न के रूप में प्रकट नहीं कर सकते हैं, ऐसा बताया जा रहा है। आगे यहाँ पर और, और भी बातों को अगर अच्छा से समझने की कोशिश करें तो समझिए कि सामान्य रूप से अगर यह बोला जाए ए एक धनात्मक परिमेय संख्या हो, ए को मान लीजिए कोई भी धनात्मक परिमेय संख्या पॉजिटिव नंबर होना चाहिए, क्योंकि रूट के अंदर जब निगेटिव नंबर जाएगा, माइनस वाला संख्या जाएगा, तो वो हो जाता है आपका अनरियल नंबर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बोला जा रहा है ए एक धनात्मक दैट मीन्स पॉजिटिव परिमेय संख्या हो जिसका एनथ मूल, एनथ मूल कहने का मतलब है कि जैसे देखिए इसको कहते हैं स्क्वायर रूट, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो होगा टू मूल, ठीक है, स्क्वायर रूट इसको बोलते हैं। तो इसको, इसी को हम बोल देंगे, यहाँ पर एन आएगा तो एनथ मूल बोलेंगे, एन आएगा तो इसको क्या बोलेंगे, एनथ मूल। तो यहाँ पर आपको बोला गया कि एनथ मूल नहीं निकाला जा सके, अर्थात ऐसी कोई परिमेय संख्या नहीं है जिसका एनमा घात ए के बराबर हो, तो ए के एनमा है ना धनात्मक मूल को करनी कहा जाता है। जैसे अगर यहाँ पर उदाहरण के तौर पर समझा जाए तो यहाँ पर जो है समझ लीजिए कि अगर ए कोई धनात्मक परिमेय संख्या होगा जिसका कोई ऐसा संख्या ना हो जिसका एनमा घात उसके बराबर हो, तो हम उसको क्या कहते हैं, उसको जो है करनी कहा जाता है। जैसे उदाहरण के तौर पर आप दे सकते हैं कि n to the power a या तो है निकाला जा सके, और इसे जो है हम किस तरह से लिखते हैं यहाँ पर सो दिखाया गया है, किस तरह से लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पर अब ये बात आप गौर से समझ लीजिए, अच्छा से समझ लीजिए, क्योंकि यहाँ पर जो है आपको इसका बहुत ही क्या होगा जरूरी पड़ेगा। देखिए यहाँ पर जो बोला जा रहा है कि अगर कहीं पे लिखा हुआ है एनथ रूट ए, तो आप उसको क्या कर सकते हैं, ए का पावर वन बाय एन लिख सकते हैं। यहाँ पर इसे यही बोला गया कि इसे अगर आपको कहीं पे लिखा हुआ एनथ रूट ए, तो आप ए का पावर वन बाय एन के रूप में लिखा जा सकता है। जैसे अगर एग्जाम्पल के मदद से समझें तो कहीं पे लिखा हुआ है क्यूबिक रूट, मान लीजिए यहाँ पर हम यहाँ हम ऊपर कर देते हैं हल्का, और अब आप समझिए क्यों कहीं पे लिखा हुआ है क्यूबिक रूट पाँच, तो आप इसको लिख सकते हैं पाँच का पावर एक बट्टा दो, पाँच का पावर एक बट्टा दो। और यहाँ भी वही बोला जा रहा है कि अगर यहाँ पर कोई भी संख्या होगा, ठीक है, तो वो आ जाएगा बट, बट्टा के नीचे, एक के नीचे आ जाएगा। और इस तरह से आप लिख सकते हैं। एक और एग्जाम्पल समझ लेते हैं, कहीं पे लिखा हुआ है स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है, तो यहाँ पर स्क्वायर रूट तो लिखते नहीं है, लेकिन यहाँ पर आप हम आपको लिख के दिखा देते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, थ्री का पावर एक बट्टा क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से लिखा जा सकता है। और यहाँ पर एक बात बोला जा रहा है, लिखा जा सकता है ए एक परिमेय संख्या है, जहाँ ए क्या है, एक परिमेय संख्या है, और ए का पावर वन बट्टा एन एक अपरिमेय संख्या होगा। ये भी आपको क्या करना है, याद रखना है। अतः यहाँ पर एक चीज और आपको समझ लेना चाहिए, अतः n to the power a एक करनी होगा यदि और केवल यदि ए एक धनात्मक परिमेय संख्या हो, धनात्मक परिमेय संख्या होगा तभी, अगर निगेटिव होगा तो नहीं होगा। तथा n to the power a एक अपरिमेय संख्या हो जो है यहाँ पर अपरिमेय संख्या हो। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि संकेत n to the power a में n को करनी कहा जाता है। करनी किसको कहा जाता है आप समझ गए। घातांक तो समझे कि क्या होता है घातांक, जो संख्या जैसे ये घातांक है और इसमें करनी क्या है, जो यहाँ पर आपको बोला गया संकेत यहाँ पर n to the power a में n को करनी कहा जाता है। That means जो nth root है, ये n का जो वैल्यू है कहीं पे आप स्क्वायर रूट में दो आता है, क्यूबिक रूट में तीन आता है, फोर्थ रूट में चार आता है, तो ये क्या कहलाएगा, करनी कहलाता है। इसको एग्जाम्पल की मदद से आप समझिए। यहाँ पर अगर इस तरह से दे दिया जाए स्क्वायर रूट तीन, तो यहाँ पर स्क्वायर रूट तीन के करनी का जो घात होगा वो कितना होगा, दो होगा। घात कितना होगा, दो। तो जो भी यहाँ पर होता है वो क्या कहलाता है, तो घात कहलाता है, जिसको हम घातांक भी बोल सकते हैं। यहाँ पर घात कितना हो गया, तो तीन। और यहाँ पर देखिए एक बातों को समझिए, हम अलग तरह से इसको समझने की कोशिश करते हैं। रूट पच्चीस एक करनी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हम बोले थे करनी वही होगा जिसका रूट का वैल्यू पूरा पूरा आप नहीं निकाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर पच्चीस का वैल्यू पाँच आता है, जो अपरिमेय संख्या नहीं है। पाँच क्या है, अपरिमेय संख्या नहीं है, इसीलिए रूट पच्चीस एक करनी नहीं होगा। दैट मीन सिंपली आपको ये समझना है कि करनी क्या होता है, जिसका रूट का पूरा पूरा वैल्यू नहीं निकले उसको करनी कहते हैं। और घातांक किसको कहते हैं, तो जो यहाँ पे लगा होता है, जैसे स्क्वायर रूट है तो दो लगेगा, क्यूबिक रूट है तो तीन लगेगा, तो वो क्या होगा, घातांक होगा। और करनी कौन होगा, तो जिसका आप पूरा पूरा वैल्यू नहीं निकाल सकते वो क्या होगा, करनी होगा। इतना डिटेल आप समझे। अब बढ़ते हैं आगे के कंसेप्ट को देखते हैं। क्वेश्चंस भी आज करेंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस करेंगे, तो समझने की सीखने की कोशिश कीजिए। क्वेश्चन यहाँ पर आपका अगला जो कंसेप्ट है वो है शुद्ध करनी। शुद्ध करनी और मिश्र करनी क्या होता है, अब इसके बारे में हम लोग समझने का कोशिश करते हैं। तो ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे कि शुद्ध करनी और जो है आपका मिश्र करनी क्या होता है। तो यहाँ पर जो है शॉर्ट बहुत ही छोटा सा एक कंसेप्ट है, समझ लीजिए। कहा जा रहा है कि एक करनी जो पूर्णतः एक अपरिमेय संख्या से बना है एक शुद्ध करनी कहलाता है। जो केवल और केवल एक अपरिमेय संख्या से ही बना हो उसको कहते हैं शुद्ध करनी। तथा वह करनी जो एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल है मिश्र करनी कहलाता है। जैसे कि आप एग्जाम्पल समझिए, काफी सिंपल बातें हैं। देखिए यहाँ पर, जैसे यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं कि रूट अंडर सत्ताईस, तो सत्ताईस जो है यहाँ पे वो अपरिमेय संख्या है, रूट अंडर सत्ताईस अपरिमेय है, तो ये कहलाएगा शुद्ध करनी। यहाँ पर रूट क्यूबिक रूट पाँच है तो ये कहलाएगा शुद्ध करनी, फोर्थ रूट तीन है तो ये कहलाएगा शुद्ध करनी। लेकिन वहीं पे आप देख सकते हैं कि दो रूट तीन, तो दो क्या है, परिमेय संख्या है, और रूट तीन क्या है, अपरिमेय है। तो जब परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या का गुणनफल होगा तो उसको हम क्या कहेंगे, उसको कहेंगे मिश्र करनी। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि तीन स्क्वायर रूट दो, तीन इंटू स्क्वायर रूट दो है, तो तीन तो क्या है, परिमेय संख्या है, तीन के बट्टा में आप एक लगा सकते हैं तो ये परिमेय संख्या हो गया, तो तीन परिमेय संख्या है और रूट दो अपरिमेय संख्या, तो ये क्या हो गया आपका अशुद्ध करनी हुआ। इसी तरह से पांच क्यूबिक रूट जो चार है वो भी क्या होगा, वो भी दोस्तों आपका मिश्र करनी होगा, जिसको अशुद्ध करनी भी कभी-कभी बोला जाता है। नेक्स्ट आगे कुछ महत्वपूर्ण जो है आपका हम बातें देखने वाले हैं, तो इसको समझिए कि किस तरह से यहाँ पर आपको सीखना है, समझना है। अगला जो कंसेप्ट है वो है, पूछा जा रहा है कि आ, कुछ आपको रूल्स नियम आपको पता होना चाहिए, तब जाकर के आप इस चैप्टर के सभी क्वेश्चन को बना पाएंगे। तो समझिए, बोला जा रहा है कि पूर्णांकीय घात के नियम, क्या सीखना हमें, पूर्णांकीय घात के नियम, जो घात होते हैं उसके कुछ नियम आपको यहाँ पर क्या करना होगा, सीखना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बोला जा रहा है कि मान लीजिए कि कोई, मान लीजिए कि ए और बी दो वास्तविक संख्याएं हैं, ए जो है, ए, ए और जो होगा वो बी, ए बी जो होगा वो जीरो के बराबर नहीं होगा, तथा एम और एन दो धन पूर्णांक हैं। तो आपको कुछ रूल्स यहाँ पर आपको क्या करना है, समझना है। इसको आप, आ, हम अपने शब्दों में इसको समझाते हैं नीचे, इसको अगर आप समझना चाहें तो नीचे समझिए। रूल नंबर जो वन है इसको आप ध्यान से देखिए और मैं जैसे समझा रहा हूँ वैसे समझने की कोशिश कीजिए। रूल नंबर वन है कि ए का पावर एम हो और फिर ए का पावर एन हो और उस दोनों को गुना करना हो, तो आप क्या करेंगे, ए को क्या करेंगे, पावर को जोड़ देंगे, पावर को जोड़ देंगे। अगर इस रूल को अपने भाषा में बोला जाए तो आप समझेंगे कि देखिए ए क्या है, बेस है, और यहाँ भी ए क्या है, बेस है, और पावर में है एम और पावर में है एम। तो यहाँ पर हमने देखा कि भाई क्या है कि बेस क्या है, बराबर है, बेस क्या है, बराबर है, बेस सेम है और पावर अलग अलग है, और करना क्या है तो गुना करना है। तो आप एक रूल याद रखेंगे कि बेस सेम हो और पावर अलग अलग हो और गुना करना हो, तो आप सिंपली ये याद रखेंगे कि गुना में अगर बेस सेम हो तो पावर जुट जाता है, गुना में अगर बेस सेम हो तो पावर क्या हो जाता है, जुट जाता है। डैट मीन्स पावर को जोड़ देते हैं। इसको एक क्वेश्चन के मदद से समझते हैं। समझिए, जैसे हमने दिया आपको एक क्वेश्चन, तीन का पावर दो गुने तीन का पावर चार, और बोला कि भाई इसका वैल्यू तुम क्या करो बताओ। तो हम देख रहे हैं कि हमें करना क्या है, गुना है, और गुना में बेस क्या है, सेम है, तीन तीन। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तीन का पावर हो जाएगा, पावर को जोड़ देंगे, डैट मीन्स दो और प्लस चार, डैट मीन्स इसका जो फाइनल आंसर आएगा वो आएगा तीन का पावर दो और चार क्या हो जाएगा तो छः हो जाएगा, दो और चार क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, तीन का पावर छः इसका आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो ये रूल आपने समझा। नेक्स्ट जो आपका सेकेंड रूल है बोल रही है कि आपको क्या करना है, ए का पावर एम बट्टे ए का पावर एन, यहाँ पर भी बेस सेम है, ए और ए पावर कुछ भी है उससे मुझे मुझे मतलब नहीं होता है। तो जब कभी भी बेस सेम हो तो आपको क्या करना है, और भाग बट्टा मीन्स होता है भाग, भाग में अगर बेस सेम हो तो पावर घटता है, गुना में बेस सेम हो तो पावर जुटेगा, और भाग में बेस सेम हो तो पावर क्या होगा, घटेगा। तो इसको भी आपको जो है बाय क्वेश्चन हम लोग समझ सकते हैं, या फिर अगले यहाँ पर देख लीजिए, मान लीजिए कि आपको दे दिया गया सात का पावर पाँच और बट्टे में दिया सात का पावर तीन, बोला भाई इसका वैल्यू निकालो, तो क्या करेंगे, सात का पावर पाँच माइनस तीन करेंगे। इस पर आपका अच्छा से चल भी नहीं रहा है, ठीक है, तो चलेगा, कोशिश किया जा रहा है आपका लैपटॉप ठीक हो जाए। चलिए, तो पाँच में से आप तीन घटा लेंगे तो सात का पावर क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो सात का पावर दो यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है जिसका जो है सिंपल रूप होगा, इसका वैल्यू होगा। इस तरह से इस रूल को आपने समझा। फिर हम नेक्स्ट रूल को समझते हैं। काफ़ी यहाँ पर सिंपल सी बातें हैं कि ए का पावर अगर एम हो और उसके पावर में एन हो तो इसको कहते हैं पावर पे पावर। आप देख सकते हैं कि पावर के ऊपर भी पावर लगा हुआ है, तो उस स्थिति में पावर को गुना करते हैं। यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो गुना, एम और एन गुना हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर्थ रूल है, पूछ रही है कि ए इंटू बी का पावर अगर एन हो तो अगर देखिए एस जो आपका कोष्ठ के ऊपर जो भी पावर होगा वो अंदर वाले सभी संख्या पर जाएगा, तो इसको हम ए का पावर एन इंटू बी का पावर एन क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। और यहाँ पर यही सेम रूल है, बट बट्टे में यहाँ कर दिया गया है। यहाँ पर ए बट्टे बी का पावर अगर एन होगा तो ये एन ऊपर भी जाएगा और एन नीचे वाले संख्या पर भी जाएगा। और नेक्स्ट जो काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं यहाँ पर आपसे पूछ रहे कि साथ ही क्या होगा कि जब आप क्या करते हैं ए का पावर जीरो करते हैं तो उसका वैल्यू एक होगा। काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं और यहाँ से कंसेप्ट बनता है, समझेंगे। ए के पावर में अगर आप जीरो लगाते हैं तो उसका वैल्यू क्या होगा, एक होगा। डैट मीन्स अगर आप किसी भी संख्या, ए मतलब कोई भी संख्या हो, पचास है, उसके पावर में आपने क्या करा, जीरो लगा दिया, तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। डैट मीन्स ये आपको समझना है कि अगर किसी भी संख्या के पावर में आप अगर जीरो लगा देते हैं तो उसका वैल्यू एनी टाइम क्या होगा, एक होगा। और नेक्स्ट ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण कंसेप्ट है, ये जो है बोल रहा है ए का पावर है माइनस एन, मतलब पावर में माइनस एन आ गया, ठीक है। तो हम उसे क्या करेंगे, याद रखिएगा, देखिए पावर जो है वो हमेशा अच्छा होना चाहिए। पावर जानते हैं आप, कहते हैं कि ये आदमी बहुत पावरफुल है, ये आदमी बहुत, इसके पास बहुत पावर है, पैसा का पावर हो या फिर कुछ भी प्रकार का पावर हो, तो पावर हमेशा अच्छा होना चाहिए, ना कि निगेटिव पावर होना चाहिए। पावर निगेटिव होना अच्छा बात नहीं है, कोई भी नहीं चाहेगा कि मेरा पावर गलत हो, ठीक है। तो आ, समझने की बात करेंगे तो ये आप समझ लीजिए कि पावर में माइनस रहना कभी भी अच्छी बातें नहीं है। डैट मीन्स कोई भी व्यक्ति नहीं चाहेगा कि मेरा पावर क्या हो, अच्छा ना हो, मतलब निगेटिव हो। तो याद रखिएगा कि निगेटिव कभी भी नहीं रहना चाहिए और पावर में से निगेटिव को हटाने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, जो भी नंबर्स दिए गए हैं उसको आप सेम टू सेम एक के नीचे क्या कीजिए, लिख दीजिए। इसको कहते हैं इन्वर्स करना, ठीक है। तो एक के नीचे आप जैसे ही लिखेंगे तो क्या होगा, आप उसमें से पावर हटा, पावर में से माइनस हटा दीजिए। ए का पावर क्या था, माइनस एन था, तो ए का पावर ए हो जाएगा। इसका मतलब अगर आपको किसी भी संख्या के पावर में से माइनस हटाना होगा तो आप उसको एक के बट्टे में क्या करेंगे, लिखेंगे। इस कंसेप्ट को याद रखिए, कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उसको हम लोग कर लेते हैं। चलिए सीखते हैं जो क्वेश्चंस हैं उसको, जो हमने कंसेप्ट पढ़ा उसके आधार पर ही क्वेश्चंस यहाँ भी करने वाले हैं। पूछ रही है कि निम्नलिखित में कौन करनी है, कौन करनी है ये आपको बताना है। तो अभी हमने बताया भाई आपको कि करनी क्या होता है, जिसका रूट का पूरा पूरा वैल्यू क्या हो न निकल सके उसको क्या कहते हैं, करनी कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल क्या होगा, सही होगा, जो है क्यूबिक रूट पाँच। क्यूबिक रूट पाँच का वैल्यू आप क्या कर सकते हैं, नहीं निकाल सकते हैं, पूरा पूरा एक्यूरेट वैल्यू इसका नहीं आएगा। देखिए छत्तीस है तो छः छक्के छत्तीस आ जाएगा, सत्ताईस है तो तीन तिया नौ और नौ तिया सत्ताईस, तो तीन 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 में से एक तीन आ जाएगा क्योंकि क्यूबिक रूट है, तो ये सभी हो जाएगा। चार चौके सोलह होगा तो ये भी आपका हो जाएगा, ये भी होगा, इसका रूट का पूरा पूरा वैल्यू आएगा, लेकिन रूट क्यूबिक रूट पाँच का पूरा पूरा वैल्यू नहीं होगा, तो ये क्या होगा, करनी होगा। नेक्स्ट बढ़ जाते हैं आगे। इस तरह से आप लोग सिंपली मेथड सिंपली बना सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं इस चैप्टर क्वेश्चन को। क्वेश्चन है अगला कि निम्नलिखित में कौन करनी है, कौन करनी है, फिर वही बात आपको क्या किया जा रहा है, पूछा जा रहा है। तो स्क्वायर रूट पचास यानी कि पाँच का जो ये ऑप्शन होगा, स्क्वायर रूट पचास जो है ये करनी नहीं है, क्योंकि पचास का आप पूरा पूरा जो है एक्यूरेट वैल्यू नहीं निकाल सकते हैं। क्योंकि देखिए पचास को आप क्या लिखेंगे, आप पचास को लिखेंगे स्क्वायर रूट के अंदर पाँच गुने पाँच और गुने दो, क्योंकि पाँच पच्चीस और पच्चीस दूना पचास, तो देखिए दो पाँच तो है तो एक पाँच आ जाएगा बाहर और अंदर कौन फंस गया, तो दो फंस गया। डैट मीन्स आप इसका पूरा पूरा वैल्यू क्या कर पा रहे हैं, नहीं निकाल पा रहे हैं, तो यहाँ पर आपका ये क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर जो है जो आपका तीन नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, जो लोग लाइक नहीं किए हैं अभी तक तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए, इतना आप लोगों के लिए किया जा रहा है मेहनत। तो और जो भी लोग अभी तक अपना जो है मोबाइल ऐप डाउनलोड नहीं किए हैं तो जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। और जो LGR study YouTube channel है उस पर चल रहा है 10th का क्लास, तो जो भी आपके भाई बहन है बता दीजिए। तीन नंबर क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, सीखिए। तीन नंबर क्वेश्चन है क्यूबिक रूट सत्ताईस का स्क्वायर का मान निम्नलिखित में से कौन सा है। क्यूबिक रूट सत्ताईस के स्क्वायर का मान आपको बताना है। तो देखिए हम क्या करेंगे, आपको पता होना चाहिए जो है क्यूबिक रूट सत्ताईस क्या है, क्यूबिक रूट सत्ताईस है, सत्ताईस का स्क्वायर है, ये भी आप देख लीजिए। तो सत्ताईस का स्क्वायर आपको याद होना चाहिए। तो सत्ताईस का स्क्वायर सात सौ उनतीस होता है, क्या होता है, सात सौ उनतीस, याद रहना चाहिए आपको, सात सौ उनतीस होता है। सत्ताईस का स्क्वायर क्या होता है, सात सौ उनतीस होता है।
ठीक है। और अगर सात सौ उनतीस होता है तो आपको पता होना चाहिए कि अगर सात सौ उनतीस है और यहाँ पर क्या निकालना है, क्यूबिक रूट निकालना है, तो सात सौ उनतीस का अगर आप क्या करते हैं, गुणनखंड करते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि क्यूबिक रूट, और सात सौ उनतीस को आप लिख सकते हैं नौ गुने नौ और गुने नौ, और क्यूबिक रूट है तो तीन में से एक बाहर आएगा तो नौ आ गया बाहर, तो नौ आपका क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर होगा। नौ आपका क्या होगा, फाइनल आंसर होगा। तो यहाँ पर आपका जो फाइनल आंसर होगा नौ का जो है यहाँ पर ए ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही हो जाएगा। इस तरह से आप समझ सकते हैं बाय ट्रिक और शॉर्ट मेथड से इसको। अब जो लोग शॉर्ट मेथड खोजते रहते हैं, देखिए चार नंबर क्वेश्चन है, फोर्थ रूट सिक्सटीन का पावर यहाँ पर आपको यहाँ थ्री दिया गया, इसका मान बताना है। तो सेम क्वेश्चन है और सेम कंसेप्ट यूज करना है। यहाँ पर आप लिख लेंगे फोर्थ रूट, ठीक है, फोर्थ रूट और सोलह का क्यू कितना होता है ये आपको याद होना चाहिए, क्योंकि हमने भाई पहले ही आपको बता दिया था, पहले ही टेबल मैंने आपको दे दिया और ये भी बता दिया याद कर लेना, तो जो लोग याद करे होंगे उसको पता होगा। तो सोलह का जो क्यू होगा चालीस सौ छियानवे होगा, हम आपको बता दें कितना होगा, चालीस सौ छियानवे, चालीस सौ छियानवे होगा, ये आप याद रखेंगे। कुछ लिखने में यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा है भाई जो है, तो आप समझ सकते हैं बातों को। तो चालीस सौ छियानवे ये कितना है, चालीस सौ छियानवे। अब फोर्थ रूट है तो चालीस सौ छियानवे का जब आप क्या करेंगे, गुणनखंड करेंगे, तो ये आपको पता होना चाहिए कि इसको आप जो है फोर्थ रूट है तो आठ गुने आठ गुने आठ लिखेंगे। क्या लिखेंगे, आठ गुने आठ गुने आठ जब आप करेंगे तो पूर जाएगा आपका चालीस सौ छियानवे। चार बार लिखेंगे तो आप करके देख लीजिएगा। आ, मेरा तो एक्सपीरियंस है तो मैं ऐसे कर लेता हूँ, लेकिन आपको करना पड़ेगा। तो देखिए आप भी आप जितना ये करेंगे, आप प्रैक्टिस करेंगे, आपका भी हो जाएगा। चालीस सौ छियानवे को आप आठ गुने आठ गुने आठ चार बार लिख लेंगे और फोर्थ रूट है तो चार में से एक बाहर आएगा तो आठ यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर होगा। तो देख लीजिए किस ऑप्शन में आपका आठ है, तो आठ है दोस्तों आपके बी ऑप्शन में सही हो जाएगा, ठीक है। पांच नंबर क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, काफी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन के द्वारा यहाँ जो है आपसे पूछा जा रहा है कि आप देख सकते हैं कि जो पांच नंबर क्वेश्चन है पूछ रही है वही बातें अभी जो हमने आपको बताया वही है, nth root a to the power m का मान होगा। तो देखिए अभी हमने आपको बताया कि अगर कोई जो भी कोई भी नंबर दिया है तो ए का पावर क्या है, एम है, ए का पावर क्या है यहाँ पर आपका एम है, और जब यहाँ पर जो भी होगा वो आप रूट हटाते हैं तो वो एक यहाँ पर जो है पावर के रूप में गुना में आएगा, पावर के रूप में किसमें आएगा, गुना में आएगा, और एक बट्टा एन, एक बट्टा एन के रूप में आएगा, क्योंकि आपको हम बताए थे कि अगर रूट दो है, स्क्वायर रूट दो है, स्क्वायर रूट दो है, यहाँ पर स्क्वायर रूट दो है, तो दो का पावर एक बट्टा दो आप लिखते थे, ठीक है।
तो वही बात आपको यहाँ भी करना है, जो पावर में एन है उसको बट्टे के नीचे लिख करके यहाँ पर पावर में लगाना पड़ेगा। तो पावर में जब आप लगाएंगे तो ए का पावर क्या हो जाएगा, एम और एम, देखिए कोना कोनी जो है यहाँ पर आप एक लगा दीजिए तो एम बट्टा क्या होगा, एन होगा, एम बट्टा एन यानी कि सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। जो है आपका क्या होगा कि ए का पावर एम बट्टा एन, यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा, सही आंसर आपका जो है हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट जो सिक्स नंबर क्वेश्चन है उसको भी देख लीजिए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। सिक्स नंबर क्वेश्चन के द्वारा क्या पूछा जा रहा है, समझिए, बाय ट्रिक समझने की कोशिश करते हैं। देखिए फोर्थ रूट और उसके अंदर में cubic root x to the power three का मान निम्नलिखित में से कौन होगा। तो, तो देखिए यहाँ पर एक बात समझिए कि यहाँ पर है क्यूबिक रूट और यहाँ पर नीचे अंदर जो भी संख्या उस पर क्यू लगा हुआ है, तो याद रखिएगा इस स्थिति में क्यूबिक रूट से क्या होगा, अंदर का जो क्यू है वो कट जाएगा। तो आपके पास क्या बचा, फोर्थ रूट एक्स बचा। फोर्थ रूट क्या बचा, एक्स बचा। तो इस तरह से आपका जो फाइनल आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सिक्स का जो आपका आ, सही जो है आंसर होगा। तो फोर्थ रूट एक्स देख लीजिए कौन सा आपका सही है। तो सिक्स का आपका जो है डी ऑप्शन अकॉर्डिंग टू आपके जो सोल्यूशन आए हैं तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा, फोर्थ रूट एक्स। ये बात आप एक बार और समझिए, अगर कोई भी संख्या है, कोई भी देखिए स्क्वायर रूट है, मान लीजिए स्क्वायर रूट, स्क्वायर रूट है और पाँच का स्क्वायर है, तो याद रखिएगा कि स्क्वायर से स्क्वायर रूट क्या होगा, खत्म हो जाएगा, आपको पता होना चाहिए। उसी तरह से अगर कहीं पे क्यूबिक रूट नौ का पावर क्यू है तो क्यू से क्यूबिक रूट क्या होगा, खत्म होगा। और इसी कंसेप्ट से कि तीन से तीन आपका जो है क्यूबिक रूट खत्म हो गया, तो आपको जो है जो फाइनल आंसर मिला वो फोर्थ रूट जो है यहाँ पर आपका एक्स मिल गया। नेक्स्ट यहाँ पर इस क्वेश्चन को देखिए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, तो इसको समझ लीजिए, काफ़ी यहाँ पर कंसेप्चुअल बातें बताई गई हैं। क्वेश्चन है क्यूबिक रूट, फिर उसके अंदर लिया गया है fourth root x to the power three बराबर एक्स का पावर पी, तो आपको पी का मान क्या करना है बताना है। चलिए सबसे पहले बाएं में जो भी दिया गया उसको सॉल्व करते हैं। इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा तो हम आपको बता दें, आ, ये जो है यहीं पे कर देते हैं, टेंशन लेने की जरूरत नहीं। देखिए यहाँ पर तो सबसे पहले हम लिख लेंगे क्यूबिक रूट, जो भी दिया गया उसको लिख लेंगे क्यूबिक रूट। और देखिए यहाँ पर अंदर में जो है आपका x का पावर तीन है, तो यहाँ पर लिख लेंगे x का पावर तीन, x का पावर तीन लिखेंगे। और फिर देखिए फोर्थ रूट है आपका, फोर्थ रूट है तो इसके गुना में आएगा कौन चीज आएगा, तो एक बट्टा चार आएगा, एक बट्टा चार आएगा। अब आप अगले स्टेप में क्या करेंगे कि एक से तीन को गुना करेंगे तो x to the power क्या होगा, तीन बट्टा चार आ जाएगा, x to the power तीन बट्टा चार आएगा, ठीक है। और ये जो क्यूबिक रूट है, ये जो क्यूबिक रूट है उसको जब आप हटाएंगे तो फिर आपको पता होना चाहिए, तब पिछले क्लास में भी हम बताए थे आपको कि जैसे हम कोई भी रूट हटाते हैं तो इसके पावर में क्या आ जाता है, तो ती, तीन है तो एक बट्टा तीन आएगा, क्या आएगा, एक बट्टा तीन आएगा। यहाँ पर क्या आ जाएगा, एक बट्टा तीन, किसके हटाने के कारण, तो क्यूबिक रूट हटाने के कारण इसके बट्टा में आए, पावर में आएगा एक बट्टा तीन, तो यहाँ पर तीन से तीन क्या होगा, कट जाएगा। तो फिर आपको क्या मिलेगा, x बराबर एक बट्टा चार, एक्स का, एक्स का पावर एक बट्टा चार, क्योंकि ऊपर एक बचा है नीचे चार है, तो एक्स का पावर एक बट्टा चार आपका क्या होगा, मिलेगा। तो एल एच एस को जब आपने सॉल्व किया तो एक्स का पावर एक बट्टा चार आया, और यहाँ पर बोला जा रहा है कि एल एच एस जो है वो था किसके बराबर, तो देखिए यहाँ पर x का पावर जो है कितना था आपका, x का पावर एक बट्टा चार हमने सॉल्व करके लाया था, और वो किसके बराबर है, तो वो है x के पावर p के, x के पावर किसके बराबर है, p के। तो आप समझिए कि जो x है, जो क्या है आपका x है बराबर है, दैट मीन्स बेस यहाँ पर आपको बराबर मिला है, तो पावर भी क्या होगा, बराबर होगा, तो p का वैल्यू एक बट्टा चार होगा। P का वैल्यू कितना होगा, एक बट्टा चार। यहाँ जो आपका बी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही हो जाएगा। इस तरह से आज के लिए इतना ही रखते हैं। आज का क्लास कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइए, और जो लोग अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक करके अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। चैनल पर जो नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी तक जो लोग जो है अपना जो है मोबाइल ऐप डाउनलोड नहीं किए, डाउनलोड कर लीजिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। मिलते हैं अगले क्लास में, जब जैसे आपका जो है लैपटॉप ठीक हो जाता है तो देखिए कोशिश किया जा रहा है, नहीं तो कल आपका देखिए कैसे क्लास हो पा रहा है। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए।